प्यारे विद्यार्थियों, संजीवनी सीरीज का वीडियो नंबर 15 2022-23 एग्जामिनेशन के लिए इस वीडियो में से जो आपका संजीवनी सीरीज चल रहा है, इसके आपका जो नेक्स्ट वीडियो जो देख रहे हैं आप, इसमें से जितने वीडियोस हैं ये सारे आपके अर्धवार्षिक परीक्षा, वार्षिक परीक्षा और प्री बोर्ड परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको केवल आपके एग्जाम पत्र में देखने को मिलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रश्न पत्र या फिर MCQ जो इंपॉर्टेंट रहेंगे उसके सॉल्यूशन को। अध्याय जो है लोकतंत्र और विविधता है। यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शासन का स्वरूप सामाजिक भिन्नताओं, अंतरों और असमानताओं के बीच सामंजस्य बैठाकर उनका सर्वमान्य समाधान करने में सबसे उपयुक्त माना जाता है? इसका आंसर सही सही हो जाएगा हमारा लोकतंत्र। ठीक है, तो लोकतंत्र इज द राइट आंसर हो जाएगा हमारा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भाषा और क्षेत्र के अतिरिक्त लोगों की विशिष्ट पहचान बनाने का अन्य आधार निम्नलिखित में से कौन सा है? धर्म भी है, वर्ग भी है और जाति और कबीले भी हैं, तो उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है मैक्सिको सिटी में ओलंपिक खेल कब हुए थे? तो 1968 में हुए थे। बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में चलने वाली नागरिक अधिकार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने किया था। डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, अमेरिका में अश्वेत शक्ति आंदोलन कब उभरा? तो ये 1966 में उभरा था। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें पूछा गया है अमेरिका में अश्वेत शक्ति आंदोलन कितने वर्षों तक चला था? 10 वर्षों तक आंदोलन चला था ये। अमेरिका में होने वाले रंग भेद या नस्लवाद के प्रति अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी का ध्यान मैक्सिको सिटी ओलंपिक में खींचने वाला खिलाड़ी निम्नलिखित में से कौन सा था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस। तो यहाँ पर जो है ए और बी दोनों सही हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में सत्रहवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक अफ्रीकी लोगों के वंशजों के लिए निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? तो वो था एफ्रो अमेरिकन और अश्वेत अमेरिकी, दोनों ही किया जाता था। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सिको सिटी ओलंपिक में नस्लवाद के विरुद्ध विरोध प्रदर्शन करने वाले टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस नामक खिलाड़ियों का समर्थन करने वाला पीटर नामर, नॉर्मन नामक धावक किस देश का रहने वाला था? तो ये था ऑस्ट्रेलिया का। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, ऑस्ट्रेलियाई धावक पीटर नॉर्मन की मृत्यु कब हुई थी? तो सन 2006 में हुई थी। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें कार्लोस और स्मुथ, स्मिथ अमेरिका के किस समुदाय के थे? तो ये एफ्रो अमेरिकन थे। अभी ब्रैकेट में भी क्वेश्चन में लिखा था, तो आपका आ जाएगा आंसर एफ्रो अमेरिकन। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1968 के मैक्सिको ओलंपिक से संबंधित सही कथन जो है आपको बताना है। तो यहाँ पे जो कथन आप पढ़ोगे सारे के सारे कथन बिल्कुल सही हैं, तो उपरोक्त सभी कथन जो है सही हो जाएंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजन का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पे सारे के सारे सही हैं, तो यहाँ पे भी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सामाजिक विभाजन से संबंधित कौन सा कथन निम्नलिखित में से सत्य है? तो यहाँ पर पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है चौथा सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी कथन सही है। इसके बाद श्रीलंका में सामाजिक विभाजन किस आधार पर दिखाई देता है? तो हमारा जो आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, भाषा और क्षेत्र। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, किस देश में सामाजिक विभाजन एक समस्या है? तो बेल्जियम, हॉलैंड, भारत, इन सभी में बिल्कुल सही बात है। सामाजिक विभाजन तो बहुत ही मुश्किल है। किस देश को सामाजिक विभाजन के कारण राजनीतिक नुकसान उठाना पड़ा? तो वो था युगोस्लाविया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में आज अधिकतर समाजों में किस किस्म के विभाजन दिखाई देते हैं? तो इसमें नस्लों के आधार पर, संस्कृति, जातीय सभी आधार पर जो है आप सामाजिक विभाजन देख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजनों की रा, राजनीति का परिणाम निर्भर करता है, किस पे करता है? तो इन सभी चीज़ों पे करता है, इसलिए उपरोक्त सभी जो इसका सही आंसर हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, वह समाज जिसमें एक ही नस्ल और संस्कृति के लोग रहते हैं कहलाता है, तो वो समाज कहलाता है समरूप समाज। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, मार्टिन लूथर ने मनुष्य की स्वतंत्रता के आधार हेतु रंग नहीं बल्कि मनुष्य के खाली स्थान के असल गुणों को परखने को बताया था, तो वो था चरित्र। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार एवं आयरिश रिपब्लिकन आर्मी के बीच समझौता कब हुआ था? तो ये 2005 में समझौता किया गया था। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड में मुख्यतः ईसाई धर्म के किस पंथ के लोग रहते हैं? तो वो है प्रोटेस्टेंट। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट धर्म के लोगों की आबादी कितनी है? तो ये है 53 परसेंट, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में कि नागरिक अधिकार आंदोलन कब से कब तक चला था? तो हाँ, ये आपको तो पता है नागरिक अधिकार आंदोलन चला था, लेकिन चला कब से कब तक था? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी तक। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, कार्लोस स्मिथ और नॉर्मन के नस्ली भेदभाव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर जो भी कथन आपको दिख रहे हैं ये सारे के कथन कथन जो हैं सही है, तो यहाँ पर हमारा उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के धावक पीटर नॉर्मन ने किस तरह अमेरिकी खिलाड़ियों के प्रति अपना समर्थन जताया? तो इसने अपना जो है क्या करा कि मानव अधिकार का बिल्ला लगा लिया। ठीक है, तो यहाँ पर जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्वेत शक्ति आंदोलन कब शुरू हुआ और कब तक चला? तो ये 1966 में शुरू हुआ और 1975 तक चला। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, एक ऐसा समाज जिसमें सामुदायिक, सांस्कृतिक या जातीय विभिन्नताएं ज़्यादा गहरी नहीं होती हैं, जर्मनी और स्वीडन इसके उदाहरण हैं, क्योंकि वहाँ पर एक ही वहाँ क्योंकि वहाँ पर वहाँ पर ही नस्ल और संस्कृति के लोग रहते हैं। यह किस तरह का समाज होता है? तो इसको बोलते हैं हम समरूप समाज। तो यहाँ पे ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से किस देश को धार्मिक और जातीय पहचान के आधार पर विखंडन का सामना करना पड़ा? तो अभी बताया था युगोस्लोवाकिया। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्वेत अफ्रीकी या अश्वेत शब्द उन अफ्रीकी लोगों के वंशजों के लिए प्रयुक्त होता है जिन्हें सत्रहवीं से उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक अमेरिका में गुलाम बनकर लगा, लाया गया था, गुलाम बनाकर लाया गया था, उन्हें कहा जाता तो एफ्रो अमेरिकन उनको कहा जाता था। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजन की रा, राजनीति का परिणाम तीन चीज़ों पर निर्भर करता है। निम्नलिखित में से कौन सा तीन चीज़ों के अंतर्गत नहीं आता है? तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सकारात्मक नज़रिया रखना, जो है इन तीन चीज़ों के अंदर नहीं आता है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने कार्लोस और स्मिथ द्वारा राजनीतिक बयान देने की इस युक्ति को ओलंपिक भावना के विरुद्ध बताते हुए उन्हें दोषी करार दिया और उन्हें किस प्रकार का दंड दिया? तो उनको दंड जो मिला था उनके पदक को वापस ले लिया गया था, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सिको ओलंपिक खेल में किन दो खिलाड़ियों ने अमेरिका में चल रहे नस्लवाद का विरोध किया था? तो अभी अभी हमने बात की थी कि इसमें टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस थे, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी पीटर नॉर्मन को दोनों अमेरिकी खिलाड़ियों को समर्थन करने के लिए किस प्रकार दंडित किया गया था? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका कि ऑस्ट्रेलिया की टीम में उन्हें जगह नहीं दी गई थी, तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आयरलैंड में कौन से समूह के लोग रहते हैं? तो आयरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट लोग समूह के लोग जो है रहते हैं। अगला है, उत्तरी आयरलैंड के संबंध में क्या सही नहीं है? तो यहाँ पे जो प्रोटेस्टेंट लोगों का प्रतिनिधित्व मजदूर दल करता है, ये बिल्कुल सही नहीं है, डी ऑप्शन गलत है इसमें। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया समरूप समाज का अस्तित्व किस देश में है? तो जर्मनी और स्वीडन में है, तो हमारा जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजन अधिकांशतः किस पर आधारित होता है? तो ये जन्म पर जो है आधारित होता है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अधिकांशतः पूछा है इसमें। इसके बाद में अमेरिका के नागरिक अधिकार आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था आपको पता ही है, नस्ल आधारित भेदभाव को मिटाना, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और बाकी आप जानते ही हैं कि आपके लिए साइंस के नोट्स जो है हमने प्रोवाइड कर दिए हैं, इनको जरूर डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल है, free of cost. Thank you very much, have a good day.